दोस्तों और अधिक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो रीमा लागू का जन्म 1958 में नयन भद्धाडे के रूप में हुआ था उनकी मा मराठी स्तर पर एक प्रसेद अभिनेत री थी उनकी अभिनेक शमता का उलेक किया गया था जब वह पुने में हुजुर्पागा एचेच सीपी हाइ स्कूल में एक छात्र थे हाइ स्कूल पूरा करने के तुरंट बाद उनकी पेशेवर अभिने शुरू हुई उनकी पहली अभिनेक नौकरी या मराठी अवस्था में थी 1970 के दशक के उत्तरात में या 1980 के दशक के अंगमे उसने हिंदी और मराठी फिल्मों में अभिनेश शुरू कर दिया था उन्होंने मस्ती अभिनेता विवेक लगू से शादी कर ली शादी के बाद उसने रिमाला दू नाम लिया उनकी एक बेटी सूंसी लगू है जो मुंबई में है लागू ने ज्यादा तर भूमिकाओं का समर्थन किया है उसने हिंदी फिल्म उद्योग में कुछ बड़े नामों के साथ काम किया है टेली विजन धारावाहिकों के साथ शुरू होकर वह फिल्म कयामत से कयामत ताक 1988 के साथ प्रमुकता से गुलाब जहां उन्होंने जोही चावला की मा की भूमिका निभाई तब वह सल्मान खान की मा के रूप में हिट फिल्म मैंने प्यारे किया 1989 में अभिने किया उन ने उद्योब के कुछ सबसे बड़े हित में अभिने किया है जिसमें परिवार के नाटक हमाप ही है 1994, रंगिला 1995 कुछ कुछ हुआ है 1998 और हाल ही में कल हुना हो 2003 ज्यादातर मातरभावी भूमिकाएं केल रहे हैं उन्होंने अकोष 1980 में एक मृत्यांगना की है और ये दिहला 1994 में एक थंट व्यापारिक महिला है उन्होंने वास्ताव में भी एक चुनौती पूइन भूमिका निभाई दर रियालीटी 1999 संजय दत की मां का चित्रन करनाज़ अपने ही बेटे को मारता है लागू भी मराठी शो मनाचा मुझरा पर प्रदर्शित हुए हैं जो मराठी व्यक्तित्वों को सम्मान देते हैं वह ज्यादातर बॉलिवुड में अभी नेता सल्मान खान के चरित्र की भूमिका निभाने के लिए जाने जाते हैं मौत रीमा लागू का जन रिदे की गिरफतारी से पीरित होने के बाद उनसठ वर्ष की उम्र में हुआ